नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे इस खास शो में, जहां आज हम बात करेंगे यूपी के सियासी अखाड़े की। एक तरफ है बीजेपी का योगी मॉडल, तो वहीं दूसरी तरफ है समाजवादी पार्टी के Akhilesh Yadav और उनके आरोप। लेकिन क्या उपचुनावों में जनता ने वोटिंग मशीन के बटन से अपना गुस्सा निकाला है या फिर भरोसा दिखाया है? और क्या यूपी पुलिस जो कानून व्यवस्था का चेहरा है उस पर लग रहे आरोप सही हैं या सिर्फ ये बात जो है सोशल मीडिया तक ही है? चलिए जानते हैं पूरा मामला क्या है, क्योंकि आज के शो में आज आपको मिलेगा हर सवाल का जवाब आसान और सीधे अंदाज में। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को और जानते हैं कि यूपी में आखिर क्या चल रहा है, उपचुनावों का क्या नतीजा होने वाला है। आपने स्क्रीन पर जो देखा होगा कि एक वीडियो में वो यूपी उपचुनाव के दौरान का हाल है। एक तरफ पुलिस पर वोटरों को धमकाने के आरोप हैं, वहीं दूसरी तरफ सपा कार्यकर्ताओं पर हत्या तक के आरोप लगाए जा रहे हैं। भाई ये सियासत है या महा-, महाभारत? Akhilesh Yadav ने यूपी सरकार पर जमकर आरोप लगाए हैं और कहा है कि लोकतंत्र को दबाया जा रहा है। वहीं योगी सरकार ने इसे झूठ और जनता को गुमराह करने की कोशिश बताया है। पर क्या ये आरोप प्रत्यारोप का दौर सही है या गलत, इस पर भी चर्चा करेंगे। अब आते हैं एग्जिट पोल्स की बात पर। यूपी की नौ विधानसभा सीटों पर हुए इस उपचुनाव में बीजेपी सात सीटों पर, सीटों पर बढ़त बनाती दिख रही है। ये जो है भाजपा सात सीटों पर जीत दर्ज करने वाली है, ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है। करहल सीट Akhilesh की सपा का की उम्मीद है यहाँ पर। गाजियाबाद, खैर फूलपुर बीजेपी की मजबूत पकड़, लेकिन कहानी इतनी सीधी नहीं है। मतगणना से पहले Akhilesh Yadav ने आरोप लगाया कि बीजेपी प्रशासन का गलत इस्तेमाल कर रही है। वहीं चुनाव आयोग ने पुलिस पर लगे आरोपों की जांच के आदेश दे दिए हैं कि आखिर ये जो मामला था जिसमें यूपी पुलिस जो है महिलाओं पर बंदूक तानते, पिस्टल तानते दिख रही थी, वो सही है या गलत। अब सवाल उठता है ये कि सारा ड्रामा जनता को कितना प्रभावित करेगा, ये पूरा मामला जो है वो किस तरीके से आइए इसको जानते हैं। सपा का दावा क्या है, बीजेपी पुलिस का इस्तेमाल कर रही है, और बीजेपी का जवाब क्या है इसको जानते हैं। सपा सिर्फ हार से डर, अ, से डर कर ये इल्जाम लगा रही है और ग्राउंड रियलिटी क्या है ये इसको जानते हैं। वोटिंग परसेंटेज में गिरावट है और हिंसा के ने जो हिंसा का जो माहौल है, माहौल है वो पूरे मामले को और भी गर्म कर दिया है। अब सोचने वाली बात यह है कि क्या Akhilesh Yadav से के ये आरोप सपा की हार का कारण बनेंगे या वोटर्स को बीजेपी के खिलाफ जगाएंगे? क्या बीजेपी के खिलाफ जाके वोटर वोट देंगे? ऐसा पूरा मामला क्या है? एक तरफ यूपी में सियासी तूफान है तो दूसरी तरफ महाराष्ट्र और झारखंड में चुनावी उत्सव चल रहे हैं। महाराष्ट्र में अट्ठावन परसेंट वोटिंग हुई और झारखंड में अड़सठ परसेंट वोटिंग हुई, यानी दस परसेंट महाराष्ट्र से ज्यादा। लेकिन क्या इन राज्यों में भी ऐसे ही आरोप प्रत्यारोप का दौर है?
महाराष्ट्र में तो बीजेपी नेता पर पैसे बांटने का भी आरोप लगा दिया गया है। वीडियो वायरल हुआ जिसमें और एक वीडियो वायरल हुआ जिसमें पैसे बांटने की बात कही गई और अब पार्टी अपनी सफाई दे रही है। तो दोस्तों, सवाल ये नहीं है कि कौन जीतेगा, सवाल ये है कि इस सियासी ड्रामे से जनता को क्या मिलेगा। क्या जनता को इससे कोई फायदा होगा या जनता फिर से अपनी सिर्फ वोट ही दे पाएगी। यूपी में बीजेपी की जीत की चर्चा जोरों पर है। Akhilesh Yadav के लिए यह चुनाव करो या मरो जैसा है कि भाई अगर करोगे तो जीतोगे या फिर मरो मरो जैसा ये पूरा चुनाव रहा है। और जनता वो देख रही है कि कौन उनके मुद्दों पर खरा उतरता है। खैर, 23 नवंबर को नतीजे आएंगे, लेकिन उससे पहले सियासी तापमान बढ़ने वाला है क्योंकि ये पूरा माहौल अभी से ही गर्म दिख रहा है। दोस्तों, इस मुद्दे पर आपकी क्या राय है, मैं कमेंट में बताते जाइएगा और तब तक देखते रहिए संवाद, क्योंकि ये संवाद है भारत का, भारत के लिए। नमस्कार।
बोरिंग वीडियोस को नेक्स्ट लेवल पे ले जाना चाहते हो, लेकिन कैसे? कंफ्यूज मत हो। MIMS presenting certificate course in video editing. यहाँ सीखो प्रो एडिटिंग के सब सीक्रेट्स, ट्रांजैक्शन से लेकर इफेक्ट्स तक। चाहे YouTube वीडियोस हो या इंस्टाग्राम रील्स, इस कोर्स के बाद तुम्हारे वीडियोस बनेंगे टोटल शो स्टॉपर। इंडस्ट्री के एक्सपर्ट से ट्रेनिंग लो, अपने एडिटिंग स्किल्स को सुपरचार्ज करो और अपना कंटेंट गेम बढ़ाओ। तो अभी एनरोल करो certificate course in video editing में और बनो वीडियो के एडिटिंग मास्टर।